हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल India study learn में। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपने bihar polytechnic का एग्ज़ाम दिया है एडमिशन के लिए, तो दोस्तों आपको ये नहीं मालूम है कि काउंसलिंग की प्रक्रिया में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, तो उसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि जब आप एडमिशन लोगे तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने होंगे वहां पे, जिससे कि आपका एडमिशन हो पाएगा। तो दोस्तों उसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ नीचे दिए हुए रेड कलर के बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल वाले आइकन के घंटे को भी बजा दीजिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे आपको ऐसे ही तरह तरह के वीडियोज़ हर रोज़ मिलते रहेंगे, चाहे पढ़ाई लिखाई से हो या फिर लेटेस्ट जॉब से ही क्यों ना हो। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि bihar polytechnic में एडमिशन के लिए वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। तो दोस्तों काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है जो दोस्तों वो इसी महीने में सेकेंड वीक से स्टार्ट हो जाएगी काउंसलिंग की प्रक्रिया। और दोस्तों मैं बता दूं इनका जो है रजिस्ट्रेशन डेट भी जारी कर दिया गया है, ठीक है। लिंक एक्टिव नहीं हुआ, आपको छह अगस्त से जो है आपका रजिस्ट्रेशन भी चालू हो जाएगा। कितने अगस्त से? छह अगस्त से रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा। तो जैसे लिंक एक्टिव होगा हम आपको ज़रूर सबसे पहले इन्फॉर्म करेंगे। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं काउंसलिंग के समय। चलिए सबसे पहले डॉक्यूमेंट की अगर बात करें तो दोस्तों सबसे पहला आपका आता है जाति लगेगा आपका जाति प्रमाण पत्र। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप सही सुन पा रहे हैं, जाति सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो ब्लॉक में जा कर के आप अपना जाति बनवा सकते हैं। तो जाति प्रमाण पत्र अनिवार्य है, ठीक है। तो जाति जरूर बनवा लेंगे। हो सकता है जाति में आपको कुछ जरूर एडमिशन के टाइम छूट जरूर मिल सकते हैं, ठीक है। दूसरे डॉक्यूमेंट की अगर बात करें तो दूसरा जो आपका डॉक्यूमेंट लगने वाला है वो लगेगा आय, आपका आय प्रमाण पत्र यानी इनकम सर्टिफिकेट भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो आय प्रमाण पत्र भी ज़रूर बनवा लेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद तीसरे डॉक्यूमेंट की ओर चलते हैं। तीसरे डॉक्यूमेंट की बात करें दोस्तों, आपका तीसरा डॉक्यूमेंट जो लगेगा वो लगेगा निवास, निवास प्रमाण पत्र। ये दोस्तों तीनों डॉक्यूमेंट आपको ब्लॉक में ही बन जाएंगे, नहीं बनाए हैं तो जल्दी से जा करके बना लें, ठीक है दोस्तों। Then उसके बाद चलिए चौथे डॉक्यूमेंट की ओर चलते हैं। चौथा डॉक्यूमेंट जो आपको लगने वाला है वो लगेगा आपका मेरिट rank card लगेगा आपका, ठीक है। मेरिट rank card यानी आपने जो एग्ज़ाम जो दिया है तो उनका रैंक कार्ड भी दोस्तों जारी कर दिया गया है, ठीक है। रैंक कार्ड अगर आपने अभी तक नहीं चेक किया या डाउनलोड नहीं किया है तो रैंक कार्ड जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए। हमने लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या फिर अगर आपको नहीं आता है डाउनलोड करने के लिए हमने इस वाले आई वाले बटन में भी दिया है, यहाँ से भी वीडियो देख के आप अपना खुद का रैंक कार्ड जरूर डाउनलोड कर लीजिए, आपको रैंक कार्ड भी लगेगा, ठीक है। उसके बाद डाउनलोड करने के बाद रैंक कार्ड भी जरूर कर लीजिएगा।
Then उसके बाद चलिए पांचवें डॉक्यूमेंट की ओर आते हैं। पांचवा डॉक्यूमेंट जो आपको लगने वाला है, अगर आपने टेंथ टेंथ का जो लगेगा वो आपको लगने वाला है टेंथ का एडमिट कार्ड, ठीक है। फर्स्ट लगेगा टेंथ का आपका एडमिट कार्ड, ठीक है, वो भी ओरिजिनल, ठीक है दोस्तों। टेंथ का लगेगा आपको एडमिट कार्ड लगेगा, ठीक है। चलिए और दूसरे आपको लगेगा एडमिट कार्ड के बाद आपका दूसरा लगने वाला है टेंथ का ही लगेगा मार्कशीट, ठीक है दोस्तों, मार्कशीट आपको लगने वाला है, वो भी ओरिजिनल एडमिट कार्ड और मार्कशीट। उसके बाद तीसरा ले लेते हैं, आपका लगेगा एस एल सी। यहाँ दोस्तों बिल्कुल आप सही सुन पा रहे हैं, एस एल सी भी आपको लगेगा, वो भी ओरिजिनल। अगर एस एल सी नहीं है तो कॉलेज में जा कर के पता कीजिए, आपको वहाँ से एस एल सी मिल जाएंगे, ठीक है। बताइएगा कि सर हमें एडमिशन लेना है तो आपको ज़रूर दे दिया जाएगा एस एल सी, ठीक है। तो इस टाइप से आपको तीनों ओरिजिनल लगेंगे, एडमिट कार्ड, मार्कशीट और एस एल सी, ठीक है। तो चलिए और छठे डॉक्यूमेंट की ओर आते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपने ट्वेल्थ भी किया हुआ है, ठीक है, अगर आप ट्वेल्थ भी कर रखे हैं तो ट्वेल्थ का भी बिल्कुल सेम वही आपको एडमिट कार्ड लगेगा, ठीक है, एडमिट कार्ड लगेगा वो भी ओरिजिनल, उनके बाद मार्कशीट लगेगा, उनके बाद एस एल सी वो भी ओरिजिनल। अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो मैट्रिक का और इंटर का दोनों का ज़रूर आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के जाएं काउंसलिंग के समय, ठीक है, और एडमिशन के समय भी लगने वाला है। तो चलिए आपको छठे डॉक्यूमेंट की ओर लेकर के चलते हैं। <clears throat> छठा जो डॉक्यूमेंट आपको लगेगा दोस्तों, ऑनलाइन जो है आपका हार्ड कॉपी होना चाहिए, ठीक है। ऑनलाइन हार्ड कॉपी मतलब दोस्तों जब आपने ऑनलाइन अप्लाई किया था पॉलिटेक्निक का, ठीक है, जब आपने किया था तो उनका जो आपका रिसीविंग मिला होगा प्रिंट, उनका पार्ट ए का चाहिए जिसमें आपका डिटेल हो, ठीक है, यानी वो भी आपको चाहिए ऑनलाइन ऑनलाइन हार्ड कॉपी, ठीक है, ऑनलाइन हार्ड कॉपी आपको लगने वाला है। जब आपने आवेदन दिया था एक प्रिंट जरूर आपको मिला होगा, उनका पार्ट ए का चाहिए जिसमें डिटेल है, वो भी लगने वाला है, जो दिया है वही लगेगा, उसका फोटोकॉपी बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए आपको सातवें डॉक्यूमेंट की ओर चलते हैं। सातवां जो डॉक्यूमेंट हो दोस्तों वो लगेगा आपका पी ई एडमिट कार्ड। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप सही सुन पा रहे हैं, पी ई एडमिट कार्ड आपको लगने वाला है, पी ई एडमिट कार्ड, ठीक है। पी ई एडमिट कार्ड मतलब दोस्तों जब आपने एग्ज़ाम दिया था तो एडमिट कार्ड जो डाउनलोड किए थे वही वाला एडमिट कार्ड आपको लगेगा और कोई एडमिट कार्ड नहीं लगेगा, यानी पॉलिटेक्निक का एडमिट कार्ड आपको लगेगा जब आपने एग्ज़ाम देने के लिए गए थे। तो दोस्तों जब आपने गए होंगे तो वहाँ सिग्नेचर भी किए होंगे और मोहर भी उसमें होगा, तो वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो वही वाला एडमिट कार्ड देंगे, वो भी ओरिजिनल, ना कि फोटोकॉपी, ठीक है, ये सब ओरिजिनल लगने वाला है। चलिए दोस्तों आपको आठवें डॉक्यूमेंट की ओर चलते हैं। उनके बाद दोस्तों आठवां जो डॉक्यूमेंट है आपको कम से कम दोस्तों आठ पीस फ़ोटो ज़रूर रख लें, ठीक है, आठ पीस फ़ोटो ठीक है, आठ पीस फ़ोटो, वही वाला फ़ोटो जब आपने जब अप्लाई किया था, जो फ़ोटो आपने दिया था अप्लाई करते समय वही वाला फ़ोटो ज़्यादा से ज़्यादा आठ पीस रख लीजिए, ठीक है, चार पीस पाँच पीस लगेंगे लेकिन आप एक्स्ट्रा भी रख लीजिए, ठीक है। उसके बाद चलिए फ़ोटो के बाद चलते हैं नौवां जो आपको लगने वाला है दोस्तों वो लगेगा आपका आधार कार्ड, ओरिजिनल लेकर के जाएंगे, ठीक है, आपको आधार कार्ड लगने वाला है, ठीक है, आधार कार्ड मस्ट है, इसीलिए आधार कार्ड ज़रूर लेकर के जाएं, ठीक है, आधार कार्ड लगेंगे। उसके बाद दसवां डॉक्यूमेंट की ओर अगर बात करेंगे तो दोस्तों दसवां जो डॉक्यूमेंट है आपको डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा। दसवें नंबर की अगर बात करें तो आपको लगेगा अभिभावक, यानी आपका गार्जियन, कोई एक गार्जियन जो कि आपके वहाँ साथ में एडमिशन कराने के लिए गए हो, वहाँ एक पेरेंट्स को मांगा जाता है, यानी कि आप यानी साथ में हेल्प के लिए, ठीक है। तो यानी आप किसी को भी अपने भाई, फादर या किसी को भी ले जा सकते हैं, जिससे कि उनको लगे कि मेरे पेरेंट्स वगैरह भी आए हुए हैं आपके गार्जियन के शिप में, अभिभावक, ठीक है। ठीक है दोस्तों, इस टाइप से आपको इतने सारे डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं और जो भी मैंने दोस्तों बताया है सारे ओरिजिनल लगेंगे, ठीक है। जाति आय निवास मैंने बताया, मेरिट का rank card, सबसे इंपॉर्टेंट rank card जारी हो गया, जल्दी से जाइए, हमने नीचे लिंक में दे दिया है, rank Card जरूर डाउनलोड कर लीजिए। टेंथ का दोस्तों एडमिट कार्ड, मार्कशीट ओरिजिनल चाहिए, एस एल सी भी चाहिए, ट्वेल्थ का भी वही। उनके बाद ऑनलाइन जो आपने किया होगा उनका भी चाहिए hard copy, P E admit card, उनके बाद फ़ोटो चाहिए, आधार कार्ड और एक गार्जियन को लेकर के जाइएगा जिससे आपको हेल्प हो सके, ठीक है, एडमिशन कराते समय। तो दोस्तों इस टाइप से थी, इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे और छह अगस्त से रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया भी चालू हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। मुझे इस वीडियो में यही बताना था दोस्तों, ठीक है। अगर वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ दोस्तों कमेंट में ज़रूर हमें बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा, और लाइक भी कीजिएगा, दोस्तों में जल्दी से जल्दी शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे आपको ऐसे ही तरह तरह के वीडियोस हर रोज़ मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले कोई नई वीडियो में, अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाबा।